हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप सभी का आज की एक और नई मज़ेदार कहानी में। तो चलिए देखते हैं कि आज Guddu और गुड़िया के गांव में क्या चल रहा है। अरे Guddu और गुड़िया, तुम दोनों मुंडी एक दूसरे के उल्टा करके क्यों बैठे हो? अरे लगता है आज Guddu और गुड़िया का झगड़ा हुआ था। अरे दादी, क्या आज Guddu और गुड़िया का झगड़ा हुआ था? अरे क्या बताऊं बेटा, ये दोनों तो आज झगड़ा करके बैठे हैं। अरे Guddu और गुड़िया, क्या तुम दोनों भी झगड़ा कर लेते हो? अरे ये देखो, तुम दोनों के लिए पास्ता आया है, पास्ता खाओ और चिल करो। क्यों तुम दोनों मुंह फुला कर बैठे हो? चलो ऐसे गुस्सा मत रहो, ये देखो पास्ता खाओ और पानी पियो। तुम दोनों के लिए एक एक प्लेट पानी आया है। तुम दोनों पहले ये पास्ता खाना और पानी पी लेना, तुम दोनों का दिमाग बिल्कुल शांत हो जाएगा। अरे तुम दोनों ही एक दूसरे से गुस्सा रहोगे तो कैसे घर चलेगा? और ये देखो, ये है Guddu और गुड़िया का प्यारा सा घर। अरे ये देखो, आज ये कुत्ता तो छत के ऊपर चढ़ के खड़ा है। ओ वाह, और कितना प्यारा लग रहा है ये कुत्ता तो। अरे दादी, आप क्या कर रहे हो? अच्छा अच्छा, दादी नाश्ता वास्ता करके अपने तोते के साथ खड़ी हैं। ओ वाह, और ये देखो इनका प्यारा सा तोता। ये तोता तो हमेशा दादी के साथ ही रहता है, ये तोता कभी भी दादी का साथ नहीं छोड़ता है। तो चलो हम देखते हैं कि आगे की कहानी में क्या हो रहा है। ओ वाह, ये देखो, ये हैं Guddu और गुड़िया की गायें। ओ वाह, देखो ये लोग पानी पी रहे हैं। और ये देखो, ये भेड़ नल पे पानी पी रही है, लेकिन इसको चलाने वाला तो कोई नहीं है। अरे कोई आकर इसकी मदद कर दो भाई, ये अकेले पानी कैसे पिएगी? ओ नो, इसकी मदद करने वाला तो कोई भी नहीं है यहाँ पर। और ये देखो प्यारे प्यारे दो दो हाथी, ये बड़ा वाला और ये छोटा वाला, ये दोनों एक दूसरे के साथ घूम रहे हैं और लगता है कुछ बात कर रहे हैं। ओ वाह, और ये देखो, ये तो जंगल है। अरे इस जंगल में देखो कितने सारे जानवर हैं, ऊंट है और जिराफ है, और ये सारे पता नहीं कितने खतरनाक खतरनाक जानवर हैं। अरे हम तो यहाँ नहीं रुकेंगे, ये जानवर बहुत नुकसान पहुंचाएंगे नहीं तो। चलो हम आगे की कहानी में देखते हैं कि हमारे पास क्या हो रहा है। अरे Guddu और गुड़िया, क्या तुम दोनों अभी भी गुस्सा हो? चलो अब जरा शांत भी हो जाओ और थोड़ा सा ये खा करके तुम दोनों पानी पी लो। अच्छा चलो हटो, अब गुस्सा मत रहना तो।
तो गाइस चलो हम देखते हैं कि आगे की कहानी में हमारे पास क्या हो रहा है। ओ वाह, ये देखो हमारे पास आज दो दो प्यारे प्यारे डक आए हुए हैं। एक डक पिंटू के लिए है और एक डक चिंटू के लिए। ये दोनों आज बतखों के साथ खेलेंगे, इनको तो आज बहुत मजा आने वाला है। अरे चिंटू, तुम्हारे लिए ये पीला वाला डक आया हुआ है और पिंटू तुम्हारे लिए ये लाल वाला डक आया हुआ है। लेकिन यहाँ पे क्या चल रहा है, ये देखो, ये दोनों ही गुड्डे इन बच्चों के ऊपर क्यों बैठे हैं, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। ओ हो हो, ये देखो यहाँ पर एक चीता आया हुआ है और यहाँ पर एक तेंदुआ आया हुआ है। लगता है इसीलिए ये दोनों गुड्डे डर गए हैं और जाकर के बच्चों के ऊपर बैठ गए हैं। ओहो हो, तो इनको नीचे उतारने के लिए पहले इन जानवरों को यहाँ से हटाना पड़ेगा। रुको, मैं इन दोनों को जंगल में ले जाने वाली गाड़ी लेकर आता हूँ। एक मिनट, ये छीक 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 छीक, ये देखो आ चुकी है हमारी डंपर ट्रक, जिसमें हम इन दोनों जंगली जानवरों को जंगल ले जाएंगे। चलो चलो तेंदुए, तुम आ जाओ। अरे तुम बहुत परेशान करते हो सभी को, चलो इसमें बैठ जाओ। और अब हमारे पास है ये चीता। अरे चीते, तुम तो बहुत खतरनाक हो, तुम लोगों को परेशान क्यों करते हो? चलो इसमें बैठकर तुम दोनों जंगल चले जाओ, वरना तुम यहाँ रहोगे तो सभी को परेशान ही करोगे। तो चलो अब हम इन गुड्डों को नीचे उतारते हैं। पहले तो पहला वाला गुड्डा, चलो नीचे उतर जाओ और तुम थोड़ा सा आगे आ जाओ ताकि हम इस गुड्डे को तुम्हारे पीछे रख सकें। ओ वाह, देखो कितना प्यारा लग रहा है अभी सब कुछ। चलो तुम भी उतर जाओ नीचे। और ये देखो इसको हमने थोड़ा सा आगे कर दिया और इस गुड्डे को रख दिया इसके पीछे। अब देखो तुम सभी लोग कितने प्यारे लग रहे हो। और ये देखो ये दोनों डक भी कितने प्यारे लग रहे हैं। एक डक पिंटू के लिए और एक डक चिंटू के लिए, एक गुड्डा पिंटू के लिए और एक गुड्डा चिंटू के लिए। अब पिंटू एक डक और एक गुड्डे के साथ रहेगा और चिंटू भी एक गुड्डा और एक डक के साथ रहेगा। वेरी नाइस। तो चलो पिंटू और चिंटू हम कहानी में आगे बढ़ते हैं। ओ वाह, ये देखो ये है गांव की फेमस डॉक्टर रिया। और ये देखो ये है उनका टूल। और देखो आज इनके पास दवा लेने के लिए कौन कौन आया है। ओ वाह, ये देखो एक गाय आई है और एक हाथी आई है। लगता है ये दोनों बीमार थे, इसीलिए ये डॉक्टर रिया के पास आए हैं दवाई लेने के लिए। तो चलो पहले हाथी की दवाई हम करेंगे। तो तुम यहाँ खड़े हो जाओ ताकि डॉक्टर रिया तुम्हारा चेकअप कर सकें। रुको, पहले वो तुम्हारा बुखार देखेंगी। ओ ओ ओ वाह, अरे डॉक्टर रिया आपने इसका बुखार चेक कर लिया ना, अब ये बताओ क्या इसे बहुत तेज बुखार है? हाँ हाँ, इसे एक सुई लगा देंगे तो इसका बुखार बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो चलो तुम लेट जाओ, पहले तुम्हें डॉक्टर रिया एक सुई लगाएंगी। आओ लेकर आओ, सुई लेकर आओ। ओ ओ ओ वाह, ये मोटी वाली सुई आज इस हाथी को लगेगी। चलो चलो चलो, वाह वाह वेरी नाइस। रुके रहो रुके रहो, रोना मत रोना मत। अरे कुछ नहीं, थोड़ा सा भी दर्द नहीं होगा। ओके हो गया। तो डॉक्टर रिया हमने इस हाथी को सुई लगा दी है, तो अब तुम चलो खड़े हो जाओ अपनी जगह पे। ओ वाह, अब इस गाय की बारी। तो चलो गैया तुम भी आ जाओ। टिक डिक टिक डिक टिक डिक टिक डिक, तुम्हें भी सुई लगेगी, तुम भी बीमार हो ना। पहले तो डॉक्टर रिया को चेक करने दो तुम्हें क्या हुआ है। थोड़ी देर बस रुक जाओ, थोड़ी देर। ओके तो चलो, पता चल गया डॉक्टर रिया को कि तुम्हें क्या हुआ है। क्या हुआ है इसे डॉक्टर रिया? अरे इसे कुछ भी नहीं हुआ है, मैं इसे एक मेडिसिन दे रही हूँ, उससे ये ठीक हो जाएगी। ओके डॉक्टर रिया, तो कौन सा मेडिसिन आप इस गैया को दोगे? अच्छा अच्छा, ये वाला मेडिसिन। ओके, मैं ये मेडिसिन इस गैया को दे दे रहा हूँ, ये गैया ये दवाई खा करके ठीक हो जाएगी। चलो गैया तुम अपनी जगह पर अब खड़े हो जाओ। तुम इस मोर के ऊपर आए हो ना, तो तुम अब यहीं खड़े रहना। अच्छा अच्छा, तुम दोनों ने दवाई ले ली है ना, चलो डॉक्टर रिया को पैसे दे दो और घर चले जाओ। ओके तो चलो हाथी तुम आ जाओ पहले। चलो चलो चलो, चले जाओ घर, चले जाओ घर। ओ वाह, और अब ये हाथी अपनी सवारी के साथ जाएगा। चलो गैया चलो गैया चलो तुम भी चले जाओ। ओ वाह वेरी नाइस, ये दोनों देखो अपने अपने घर चले गए। अरे गैया तुम्हारी दवाई तो यहीं छूट गई, रुको मैं पहुंचा देता हूँ। ओ वाह, मैंने उससे उसकी दवाई दे दी है। ओ वाह, ये देखो ये कौन है? अच्छा अच्छा, ये है डॉक्टर रिया की बेटी बिट्टन। देखो कितनी प्यारी लग रही है बिट्टन। ओ वाह, अरे बिट्टन ये तुम्हारे पास पतलू खड़ा है क्या? ओ वाह, ये देखो ये है डॉक्टर रिया का बेटा चीकू।
और ये चीकू आज पतलू के साथ खेल रहा है। ओ वाह बिट्टन, तुम्हें पतलू कहाँ से मिल गया? ये तो चीकू के साथ खेल रहा है। ओके तो चलो बहुत बढ़िया, तुम लोग खेलो, हम चलते हैं आगे की कहानी में, देखते हैं कि क्या हो रहा है। ओ वाह, ये देखो यहाँ पर क्या हो रहा है। अरे शांति मैम, और बताओ आपके क्या हाल चाल हैं? और ये आपके पास कौन आया हुआ है? अरे ये तो चिंकी है। और ये देखो पिंकी और रिंकी, चिंकी की सहेलियां पिंकी और रिंकी यहाँ पर खड़े हैं। और आज चिंकी शांति मैम के साथ खड़ी है और देखो उनकी खाना बनाने में लगता है मदद ही कर रही है। और ये देखो शांति मैम को लगता है शांति मैम बहुत ही जल्दबाजी में तैयार हो रही हैं और लगता है ये बाजार जाएंगी, क्योंकि देखो इनके पास कुछ पैसे भी पड़े हैं। आज ये शॉपिंग करने के लिए बाजार जाएंगी, इसीलिए इन्होंने चिंकी को बुला लिया है ताकि वो उनकी खाना बनाने में मदद कर सके और जल्दी से वो बाजार चली जाएं। और ये देखो पिंकी और रिंकी, पिंकी के पास सिट्टू लेटा है और चिंकी के पास बिट्टू लेटा है। देखो पिंकी और रिंकी सिट्टू और बिट्टू को सोने में मदद कर रही हैं। और ये क्या है? अच्छा अच्छा, ये देखो रिया मैम ने इनको कुछ पढ़ने के लिए दिया है। ओहो शांति मैम, आप इनको पढ़ाई के लिए भी दे दिए हो। लगता है आप मार्केट चले जाओगे तभी इनको ये पढ़ना है। ओके तो देखो आज रिया मैम ने इनको क्या दिया है। ओहो हो, ये देखो शांति मैम ने इनको ए बी सी डी पढ़ने के लिए दिया है। A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ओ वाह, आपने तो इनको खूब सारा पढ़ने को दिया है। अगर ये लोग पूरा ए बी सी डी तैयार कर लेंगे तो आप इनके लिए कुछ लाओगे ना बाजार से? हाँ शांति मैम, ये सही बात है ना? ठीक है, तो आप जाओ बाजार। और आज की कहानी हम यहीं पर समाप्त करते हैं। Okay guys, bye.